तो भैया शाहरुख खान पीसफुली तैयारी कर रहे थे Dunki को दिसंबर में रिलीज करके एक ही साल में तीन हज़ार करोड़ की तीन बड़ी पिक्चर कमाने की। और भैया अगर ऐसा हो जाता तो बॉलीवुड के ये पहले एक्टर होते जिसने एक साल में इतनी बड़ी कमाई की है। लेकिन भैया वहां पे Salaar के मेकर्स ने अनाउंस कर दिया कि हम भी सेम डे पर इस मूवी को रिलीज करेंगे। और भैया अभी बहुत ज्यादा शॉकिंग न्यूज है क्योंकि ऑडियंस को डिसाइड करना है कि वो कौन सी तरफ जाए, Salaar की तरफ जाए या फिर Dunki की तरफ जाए। पब्लिक को भैया ऑप्शन तो मिल रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे डेट पास आती जाएगी पब्लिक उसके मजे लेना शुरू कर देगी। और इन सारे क्लैश के पीछे भैया एक वॉर अभी भी चल रही है। अब देखो भैया साफ साफ बात बताता हूँ कि दोनों ही पिक्चरें बहुत बढ़िया है, लेकिन जिस फिल्म को ज्यादा स्क्रीन पर लगाया जाएगा उसके पास ज्यादा एडवांटेज हो जाती है फिल्म को चलाने की। एग्जाम्पल के तौर पे ले लीजिए आप पठान मूवी को। पठान को भैया ओवरऑल इंडिया के अंदर पांच हजार से ज्यादा स्क्रीन पर चलाया गया था और jawan साढ़े पांच हजार स्क्रीन पर चली थी, तब जाके इतना बिजनेस करके दिया। और ये स्केल होता है भैया बड़ी पिक्चरों के रिलीज का। और वहीं पे भैया अगर हम बड़ी पिक्चर की बात करते हैं तो हम आदि पुरुष को कैसे भूल सकते हैं। चार हजार स्क्रीन के ऊपर प्ले किया था और वो भी सिर्फ हिंदी वर्जन। अगर साउथ की जितनी भी लैंग्वेज है उसको ऐड कर दिया जाता है तो भैया ओवरऑल इंडिया के अंदर इसके छह हजार से भी ज्यादा स्क्रीन चले थे। और ऊपर से ये मत बोलो कि भैया आदि पुरुष के टक्कर में फ्लैश उतरी थी तब जाके छह हजार स्क्रीन इसकी प्ले हुई थी। और अगर फ्लैश नहीं होती तो सोच लो कि और बड़ा इसको स्क्रीन प्ले मिलता। अगर नंबर की बात करो तो भैया देखो केजीएफ को ले लो, केजीएफ ने भैया सात हजार से ज्यादा की स्क्रीन प्ले हुई थी। अब अंदाजा लगा लो कि भैया साउथ की और बॉलीवुड की मूवी कितने बजट में कितने स्क्रीन पर प्ले होती है। और अगर देखा जाए ना तो भैया साउथ की मूवी को ज्यादा एडवांटेज होता है क्योंकि भैया उनका मार्केट इस टाइम पे बहुत बड़ा हो चुका है मूवी को लेके। हाँ अगर भैया Salaar को भी अगर सिंगल प्ले में रिलीज किया जाता रहा तो वो भी कम से कम सात हजार से ज्यादा स्क्रीन ले जाती। लेकिन भैया साफ साफ बता दिया, अनाउंस हो गया कि दोनों मूवी क्लैश होने वाली है, तो सीधी सी बात है कि दोनों मूवी के स्क्रीन डिवाइड होंगे और वहीं पे किसको कितनी ज्यादा स्क्रीन मिलनी चाहिए इसी बात को लेके मेकर्स के बीच में मारामारी हो रही है। और भैया एक न्यूज ये भी आई है कि शाहरुख खान की मूवी Dunki को यशराज इंडिया के बाहर रिलीज करेंगे, जो कि एक बहुत बड़ा मूव है। यानी कि ये कह लो कि भैया यशराज का नाम अगर जुड़ गया तो हमें बड़ी स्क्रीन तो देखने को मिलने वाली है। और अगर एग्जाम्पल की बात लूं तो भैया शाहरुख खान की jawan और पठान को देख लो, दोनों ही यशराज ने रिलीज कराई थी। वहीं पे भैया पठान को मिले थे सत्ताईस सौ स्क्रीन और jawan को मिले थे साढ़े चार हजार प्लस। और वहीं पे भैया एक शॉकिंग न्यूज और आई है जो शायद आपको हिला सकती है। देखिए पठान मूवी में जैसे सलमान खान आया था और उसने बोला था कि टाइगर थ्री में मुझे पठान की जरूरत पड़ सकती है, ठीक उसी तरह से भैया Salaar के अंदर केजीएफ के आने के चांसेस हो सकते हैं। तो ये लगा लो कि भैया मूवी किस लेवल पे जाने वाली है उसका थोड़ा सा अंदाजा लगाना मुश्किल हो रहा है। लेकिन अगर हम Dunki की बात करें तो भैया वो भी कुछ पीछे नहीं है, क्योंकि शाहरुख खान ने जो दो बड़ी बड़ी मूवी दी है उसके बाद Dunki का चलना तो देखो नाइन्टी परसेंट है कि वो मूवी चलेगी चलेगी। वहीं पे भैया कोई डाउट नहीं है कि salaar movie को साउथ के अंदर ज्यादा स्क्रीन मिलेंगे। लेकिन अगर हम शाहरुख खान की मूवी की बात करें तो भाई शाहरुख खान ने जो भी पठान मूवी आई थी इससे डब लैंग्वेज में उसने पचास करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर लिया था। थोड़ा सा ही सही, लेकिन भैया साउथ के अंदर Dunki Salaar को टक्कर जरूर देने वाली है। तो आप लोग कमेंट करके भैया मेरे को ये बताओ कि आप कौन सी मूवी को देखने वाले हो और आपकी कौन सी फेवरेट मूवी होने वाली है। और इस वीडियो को भैया लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।